दोस्तों, जैसा कि आप सबने रिक्वेस्ट किया था कि सर इकोनॉमी के टॉपिक के ऊपर आप Previous year क्वेश्चन की वीडियो बनाइए, तो आज से हम शुरू करने वाले हैं इकोनॉमी का टॉपिक। बट यहां पे एक रिक्वेस्ट है आप सबसे मेरी। देखिए, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि जब आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं और मुझे ये ना पता हो कि आपके क्वेश्चन के आंसर कितने ठीक है। अब यहां पे आप एक डेली रूटीन बनाइए, जो भी इस वीडियो को देखता है उन सबको कमेंट बॉक्स में यह बताना होगा कि उनके कितने क्वेश्चन ठीक हैं, कितने गलत। अब यहां पे अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी और मेरी इंगेजमेंट थोड़ी अच्छी हो सकती है। और वैसे भी आप अपनी क्वेरी को भी यहां पर पोस्ट कर सकते हैं, हमारी ONLYIAS की टीम उसके ऊपर रिप्लाई करने की कोशिश जरूर से करेगी। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। अब यहां पे आपसे पूछा गया है कि राइस के प्राइस को भारत में कौन सी चीजें यहां पर कंट्रोल कर सकती हैं। अब यहां पे मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, मान लीजिए मैं एमएसपी के प्राइस को इंक्रीज कर देता हूं, तो क्या इसका इंपैक्ट राइस के ऊपर पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि राइस का प्राइस भी यहां पर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। इसके अलावा आपने कई बार देखा होगा कि जैसे प्याज के दाम है वो बढ़ते हैं और घटते हैं, तो उस समय गवर्नमेंट भी प्याज को बेचना शुरू कर देता है सस्ते दामों पे। तो इससे क्या होता है कि आपकी प्याज के जो रेट हैं वो कम हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर गवर्नमेंट ट्रेडिंग कर रही है, मतलब राइस को खरीद और बेच रही है, तो उससे भी कहीं ना कहीं आपका राइस के प्राइस के ऊपर इंपैक्ट पड़ सकता है। अब एक बात बताइए, बम्पर प्रोडक्शन हुई है राइस की, इसकी वजह से तो आपके राइस के प्राइस नीचे जाने चाहिए थे। अब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट स्ट्रेटेजिकली कुछ पार्ट ऑफ राइस को अपने पास स्टोर करके रख लेती है। अब वो मार्केट में तो नहीं आया, वो हमने बुरे टाइम के लिए सेव कर लिया, बट यहां पे हम क्या करेंगे, उस राइस के प्राइस को मेंटेन करके रख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं तीसरी स्टेटमेंट भी आपकी क्या हो जाती है, ठीक हो जाती है। अब यहां पे अगर आपकी पहली तीन स्टेटमेंट ठीक है तो ऐसा कोई ऑप्शन तो है नहीं हमारे पास, तो ये सभी ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं, ऑप्शन बन जाता है डी। अब बात की जाए फोर्थ स्टेटमेंट की, तो एक चीज बताइए, क्या राइस के प्राइस हम कम करते हैं जब सब्सिडीज देते हैं, तो इससे भी तो राइस के प्राइस के ऊपर इंपैक्ट आएगा ही ना। तो इस वजह से यहां पर आपकी चारों स्टेटमेंट ठीक है। आइए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अब इस क्वेश्चन में आपसे Indian Economy के बारे में एक ट्रेंड पूछा गया है, जहां पे आपसे बात की गई है कि लिबरलाइजेशन के बाद से, यानी 1991 के बाद से किस तरह से इकोनॉमी परफॉर्म कर रही है। अब पहली स्टेटमेंट है यहां पे आपके पास कि वर्कर्स की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई है अर्बन एरिया में और डिक्रीज हुई है रूरल एरियाज में। अब ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है क्योंकि दोनों एरियाज में, चाहे अर्बन की बात करें कि चाहे हम रूरल एरियाज की बात करें, प्रोडक्टिविटी वर्कर्स की इंक्रीज हुई है। तो यहां पे अगर हम ऑप्शन देखें तो आपका ए ऑप्शन एलिमिनेट हो गया और डी हो गया। यहां पे हमें पता लग रहा है कि तीसरी स्टेटमेंट ठीक है, सिर्फ चौथी के ऊपर संशय।
चौथी स्टेटमेंट हमारे पास है the growth in rural employment decreased. अब यहाँ पे आप एक चीज समझिए कि आपका एग्रीकल्चर सेक्टर है वो ओवरक्राउडेड है और जो आपके बाकी सेक्टर हैं वो रूरल एरिया में इतने अच्छे से डेवलप नहीं हुए, तो जिसकी वजह से हमें यह देखने को मिलता है कि जो एम्प्लॉयमेंट रेट है रूरल एरियाज में वो बहुत ही कम है, तभी तो हमें रूरल से अर्बन एरिया में माइग्रेशन दिखता है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट आपकी थ्री और फोर ठीक है। आइए एक बार देख लेते हैं इन बाकी बची स्टेटमेंट्स को, जिससे हमें थोड़ा अंदाजा रहे कि हमें किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं। यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि रूरल एरियाज में जो नॉन फार्मिंग एरियाज हैं, यानी वो जो आपकी एक्टिविटीज हैं जो फार्मिंग सेक्टर से बिलोंग नहीं करती हैं, वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुई हैं। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, बट इतनी ज्यादा भी इंक्रीज नहीं हुई कि वो ज्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सके। ऑल्दो जो शेयर है आपके एग्रीकल्चर का वो डिक्लाइन हुआ है, बट मार्जिनली आपको इंप्रूवमेंट दिखती है नॉन फार्म इकोनॉमी में। इसके अलावा अगर बात की जाए the percentage share of rural areas in workforce steadily increased. आपको मैं बता दूँ कि रूरल एरिया से अर्बन एरिया में माइग्रेशन देखने को मिल रहा है, रैपिड अर्बनाइजेशन देखने को मिल रहा है, तो आपकी रूरल एरियाज की वर्कफोर्स स्टीडीली इंक्रीज कैसे हो सकती है जब लोग वहाँ से दूसरे एरिया में जा रहे हैं? तो कहीं ना कहीं आपकी सेकंड स्टेटमेंट भी क्या थी, गलत थी। तो इसका आंसर बनता है थर्ड एंड फोर्थ स्टेटमेंट। आइए अब चलते हैं आगे। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया सर्विस एरिया अप्रोच के बारे में। अब अगर आपको पता हो 1989 में एक स्कीम स्टार्ट हुई थी, लीड बैंक स्कीम, जहाँ पर एक बैंक को यह कहा गया था कि आप एक एरिया में डेवलपमेंट को लीड कीजिए। अब यहाँ पे मान लीजिए एक एसबीआई की कोई ब्रांच है और वो किसी रूरल एरिया में है और उसको कहीं ना कहीं हम चाहते हैं कि ये सारे डेवलपमेंट के काम को वहाँ पर देखे, प्रोडक्टिविटी उस एरिया की इन्हेंस करे, तो इसके लिए हमने अप्रोच अपनाई थी, that is service area approach, और ये आपके लीड बैंक स्कीम के अंडर थी। तो इसी चीज को यहाँ पे पूछा गया। अब यहाँ पे एक्सप्लेन करने जैसा कुछ ज्यादा तो है नहीं, आप लीड बैंक स्कीम के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है 5 ईयर प्लान के बारे में और आपसे करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करने के लिए कहा गया। अब यहाँ पे कहा गया कि जो आपके सेकंड 5 ईयर प्लान है वहाँ पर हमने थ्रस्ट दिया था substitution of basic and capital good industries को। अब आपको पता हो कि पीसी महालनोबिस ने एक प्लान स्टार्ट किया था जहाँ पर फोकस ये था कि हम बाहर से इंपोर्ट कम करें, अपने गुड्स को खुद ही मैन्युफैक्चर करें, खासकर कैपिटल गुड्स को। तो यहाँ पे आपकी सब्स्टिट्यूशन की पॉलिसी हमने अपनाई थी, तो पहली स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाती है। अब अगर पहली स्टेटमेंट ठीक है तो हमारे पास ऑप्शन क्या बचते हैं, ए एंड डी, यानी 50-50 चांस है। दूसरी स्टेटमेंट करेक्ट है, हमें पता लग चुका है, हमें सिर्फ यह देखना है कि तीसरी स्टेटमेंट सही है या नहीं। अब यहाँ पर आपको तीसरी स्टेटमेंट में पूछा गया कि फिफ्थ 5 ईयर प्लान में हमने पहली बार फाइनेंशियल सेक्टर को इंक्लूड किया था इंटीग्रल पार्ट ऑफ प्लानिंग में।
अब ये आपको अगर पता हो कि ये नाइन्थ प्लान में हमने स्टार्ट किया था, फिफ्थ में नहीं, फिफ्थ का फोकस तो था आपके सेल्फ रिलायंस और पावर्टी रिमूवल पे, तो आपका ये आंसर ठीक हो सकता था, क्योंकि यहां पर अगर आपकी थर्ड स्टेटमेंट गलत है तो आपके पास ऑप्शन एक ही बचता है, दैट इज ए ऑप्शन. अब देख लेते हैं सेकंड स्टेटमेंट में क्या कहा गया। फोर्थ फाइव ईयर प्लान में हमने ऑब्जेक्टिव एक अडॉप्ट किया था जिसमें हमने कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ और इकोनॉमिक पावर के ऊपर फोकस किया था। मतलब हमने कहीं ना कहीं ये कोशिश की थी कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो आपके वीकर सेक्शन तक भी पहुंच सके, इसके ऊपर फोकस किया गया था फोर्थ फाइव ईयर प्लान में। तो ये बिल्कुल सही बात है और इसी वजह से आपका ऑप्शन बन जाता है ए ऑप्शन। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे एक बार फिर से आपसे ट्रेंड के बारे में बात की गई है। देखिए यहां पे आपसे पूछा गया कोल के बारे में। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन आप ट्रेडिशनल बुक में नहीं पढ़ते। आपको यहां पर जरूरत है कि जब भी आप किसी टॉपिक को पढ़े इकोनॉमी में, उसमें ट्रेंड एनालाइज कीजिए। अब यहां पे आपको पहली स्टेटमेंट में कहा गया कि कोल को नेशनलाइज किया गया था इंदिरा गांधी जी द्वारा। अब ये बिल्कुल सही बात है क्योंकि 1971 से 73 के बीच में आपकी इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी और उसी दौरान आपकी कोल की नेशनलाइजेशन हुई है। तो पहली स्टेटमेंट ठीक हो गई। अब हमारे पास ऑप्शन क्या बचता है, या तो ऑप्शन डी है या ए है। अब यहां पे अगर हमें यह पता हो कि सेकंड स्टेटमेंट सही है या गलत, इससे हमारा आंसर आ सकता है। अब आप एक चीज देखिए, यहां पे कहा गया कि आपकी कोल ब्लॉक की एलोकेशन लॉटरी बेसिस पे होती है। अब यहां पे एक चीज बताइए कि जो आपके सुप्रीम कोर्ट में केस गया था कोलगेट का, मतलब कोल घोटाले का, उसमें यह थोड़ी कहा गया था कि आप लॉटरी बेसिस पे मतलब पर्ची निकाली, जिसका आया वो कोल ले जाए, ऐसा थोड़ी हुआ था। यहां पे क्या किया गया है कि आप ऑक्शन के थ्रू कोल को बेचिए। तो आप अगर लॉजिकली देखें तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाती है और इसके साथ ही अपना आंसर आ जाता है ए ऑप्शन। अब यहां पे तीसरी स्टेटमेंट आप पढ़िए जहां पे आपको यह कहा गया कि India अभी रिसेंट टाइम तक कोल को इंपोर्ट करता था अपनी शॉर्टेज के लिए, बट अब India सेल्फ सफिशिएंट हो चुका है। देखिए वैसे तो हमारे को सेल्फ सफिशिएंट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब हमारे पास कोल रिजर्व है बहुत, बट क्योंकि हमारी प्रोडक्टिविटी इतनी बढ़िया नहीं है, हम इसको ढंग से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वजह से हम लगभग 20 से 30% कोल को इंपोर्ट करते हैं। अब यहां पे आपका ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपसे पूछा गया कि अगर पर कैपिटा रियल जीएनपी में इंक्रीज देखने को मिले तो इनमें से कौन सी चीज नहीं होगी अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को हम देखते हैं। अब देखिए अगर आपको इकोनॉमिक डेवलपमेंट और ग्रोथ के बीच में फर्क पता है तो आप इस क्वेश्चन को इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे। अब देखिए जब भी आप ग्रोथ की बात करते हैं तो आप वहां पर क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं कि कितनी क्वांटिटी किसी चीज की इंक्रीज हुई है। मतलब अगर हम ग्रोथ की बात करें तो यहां पर आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ में पैसा तो आ रहा है इकोनॉमी में, बट कितना वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है इसके बारे में नहीं पता लगता। अब बात की जाए इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तो यहां पे हम बात करते हैं कितना आपका पैसा आया है और उससे कितनी ह्यूमन डेवलपमेंट हुई है।
अब अगर ह्यूमन डेवलपमेंट हुई है तो इनमें से कौन सा पॉइंट आपकी ह्यूमन डेवलपमेंट को रिफ्लेक्ट करता है? अब आप यहां पे देखिए, industrial output fail to keep pace with agriculture output. अब ये थोड़ी होता है कि आप सिर्फ दो सेक्टर को ही कंपेयर करोगे, आपका टर्सरी सेक्टर भी है उसको भी कंपेयर करो फिर तो, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। Agriculture output fails to keep pace with industrial output, अब ये भी बात नहीं बनती हमारी, क्योंकि ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, उसमें तो हम सारे सेक्टर्स को एक साथ देखते हैं। अब यहां पे अगर बात की जाए import grows faster than export, अब ये थोड़ी है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। आप एक चीज बताइए, डेवलपमेंट को क्या हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट से देखते हैं? तो ऐसी चीज तो नहीं है। यहां पे आपको यह समझ में आना चाहिए कि पावर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी अगर जीडीपी में तो इंक्रीज देखने को मिला है बट डेवलपमेंट नहीं हो रही है इकोनॉमी में, तो इसका सीधा सीधा इंपैक्ट पावर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट पे आएगा। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपसे पूछा गया है कि अगर कोई चीज इकोनॉमी में फ्री प्रोवाइड कर रही है गवर्नमेंट तो उसका क्या मतलब है। पहला, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जीरो है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इग्नोर कर दी गई है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपकी ट्रांसफर हो गई है टैक्स पेइंग पब्लिक पे। चौथा है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट गवर्नमेंट पे ट्रांसफर हो गई है। अब देखिए, सबसे पहले आपको यहां पे पता होना चाहिए कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है, उसके बाद ही आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहां पे अगर मैं आपको बताऊं कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपकी दो ऑक्यूपेशन के बीच की एक आपकी कॉस्ट इवैल्यूएशन है। मान लीजिए ए ऑप्शन है आपका आईएएस की तैयारी और बी ऑप्शन है आपकी इंजीनियरिंग जो आपने कर रखी है, उससे आप नौकरी करें और उससे मिलने वाला पैसा। अब क्योंकि आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी जॉब तो कंटिन्यू नहीं कर पा रहे होंगे। अब इसकी वजह से आपको जो नुकसान हो रहा है दैट इज अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. मतलब एक ऑक्यूपेशन को आप डिसाइड करते हैं, उसकी एवज में जब दूसरा आप ऑप्शन छोड़ देते हैं तो that is your opportunity cost. I hope आपको ये चीज समझ आई हो। अब आप एक चीज समझिए कि मान लीजिए कोई चीज मैं मुफ्त में दे रहा हूं। अब आपको एक स्टेटमेंट पता होगी कि there are no free lunch in economy, तो यहां पे इसका कोई हिडन कॉस्ट तो हो गई। अब ये जो कॉस्ट है ये किसके ऊपर जाएगा? अब जब गवर्नमेंट सब्सिडीज देती है तो अपना पैसा थोड़ी यूज करती है। अब लॉजिकल आंसर है वहां पे आप पैसा किसका इस्तेमाल कर रहे हो? पब्लिक का। तो टैक्स पेइंग पब्लिक का ही पैसा इस्तेमाल किया जाता है। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पर एक बार फिर से आपसे पूछा गया कि लिबरलाइजेशन के बाद से Indian Economy के बारे में क्या स्टेटमेंट यहां पे करेक्ट है। अब यहां पे आपको पहली स्टेटमेंट दी गई है कि एग्रीकल्चर का जीडीपी में शेयर इंक्रीज हुआ है। अब ये तो हम हर बार आपको बताते हैं जब भी इकोनॉमी पढ़ाते हैं कि भैया जीडीपी में एग्रीकल्चर का शेयर डिक्लाइन हुआ है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो गई तो आपका ए ऑप्शन गया और डी भी गया। अब 50-50 चांस है आप इसको ठीक कर सकते हैं, बट यहां पे आपको यह देखना है कि आप फोर स्टेटमेंट को एलिमिनेट करते हैं या सिलेक्ट करते हैं।
पहले फोर्थ स्टेटमेंट को देखते हैं, फिर बाकी के ऑप्शन भी पढ़ लेंगे एक बार। देखिए, India का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इंक्रीज हुआ है बहुत ज्यादा रिसेंट टाइम में। अब एक बात बताइए, 1991 में तो हमारे बीओपी क्राइसिस चल रहे थे, हमारे पास तो फॉरेक्स था ही नहीं। अब उस समय से अब के समय में कंपेयर करोगे, आपका जो फॉरेक्स रिजर्व है वो इंक्रीज ही होगा ना, तो इस वजह से आपका फोर्थ स्टेटमेंट ठीक हो जाता है, तो आंसर बन जाता है बी स्टेटमेंट। अब इसके अलावा बाकी स्टेटमेंट देख लेते हैं कि India का एक्सपोर्ट शेयर जो है वर्ल्ड इकोनॉमी में वो इंक्रीज हुआ है वर्ल्ड ट्रेड में। अब होना ही था, पहले हम जीरो एक्सपोर्ट कर रहे थे लगभग, क्योंकि हम क्लोज्ड इकोनॉमी थे तो हम किसी को ना प्रोडक्ट देते थे ज्यादा ना लेते थे। अब इसकी वजह से जब हम अप, अब इसकी वजह से जब हम अपने प्रोडक्ट बेच ही नहीं रहे हैं बाहर, बहुत कम प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो इस वजह से India का शेयर उस समय से पहले तो जीरो ही होगा लगभग, या होगा भी तो बहुत कम होगा। अब उसमें आप नेट रिजल्ट देखेंगे तो इंक्रीज ही देखने को मिलेगा। उसके अलावा एफडीआई फ्लो 1991 के बाद इंक्रीज ही होगा, क्योंकि उससे पहले तो हम क्लोज्ड इकोनॉमी थे। तो इस वजह से यहां पर आप अगर लॉजिक से भी चलते तो भी आपका आंसर आ सकता था। सिर्फ आपको यह पता होना चाहिए था कि पहली स्टेटमेंट गलत है। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे इस क्वेश्चन में आपसे बात की गई है मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में। स्टेटमेंट में आपसे कहा गया कि आरबीआई की जो इंटरेस्ट रेट है उसका बेंचमार्क ये डिसाइड करते हैं। उसके अलावा ये 12 मेंबर की कमेटी है। तीसरे में आपको ये कहा गया कि इसके चेयरमैन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। अब यहां पे आपकी तीसरी स्टेटमेंट तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं, क्योंकि इसके जो चेयरमैन होते हैं वो आपके आरबीआई के गवर्नर होते हैं। तो अगर तीसरी स्टेटमेंट एलिमिनेट कर देते हैं तो आपके पास ऑप्शन क्या बचता है, ए और बी। अब आपको सिर्फ यह देखना है कि आपकी सेकंड स्टेटमेंट सही है या गलत। अब अगर आपको पता हो कि इसमें मेंबर कितने होते हैं तो आप सेकंड स्टेटमेंट को भी गलत कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे आपके टोटल मेंबर होते हैं 6। अब अगर आपको यह पता होता तो आप सेकंड स्टेटमेंट को भी एलिमिनेट कर सकते थे और आपका आंसर बन जाता ए ऑप्शन। तो यहां पे I hope किसी को कोई डाउट ना हो। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब यहां पे आपसे बात की गई है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डेवलपमेंट काउंसिल के बारे में, और यह कहा गया है कि यह एक ऑर्गन है Niti Aayog का। अब एक बात बताइए, Niti Aayog तो 2015 और उसके आसपास बनी है और आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डेवलपमेंट काउंसिल तो 2010 में बनी है, तो क्या ये इसका ऑर्गन हो सकता है? बिल्कुल भी नहीं। तो ये यहां पर आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गई। अब आपका ए ऑप्शन भी गया और डी भी गया, आपके पास 50-50 है, यानी थर्ड स्टेटमेंट आपकी ठीक है। अब आपको यह देखना है कि यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर इसको हेड करते हैं या नहीं। अब अगर आपको पता हो कि यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर इसको हेड करते हैं तो आपका सी स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाता और आपका सही आंसर आ सकता था। तो आज के लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।